हेलो फ्रेंट्स मैं प्रिती श्रीवास्तो फन पार्टी गेम से आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने चैनल पे और आज आपको मैं बहुत अच्छा एक गेम बताने वाली हूँ जो खेलने के बाद आपको मज़ा आएगा और उसके लिए कुछ थोड़े से समान चाहिए है तो आप उसे एजिली ले सकते हैं वैसे और इसमें कैसे और इसको क्या क्या समान चाहिए यह सब बताने से पहले य जाएगा एक तीन हमें डिस्पोजल चाहिए कोई बी जो चोटे बड़े कैसे बी डिस्पोजल चलिए जो आपके घर में है यह नहीं है तो तीन एक से साइस के आप ग्लासे भी ले सकते हैं और यह तीन आइस्क्रीम स्टिक एसकी जगे पर पर अप्सन नहीं है याद यह आ आपके पास प्लास्टिक वाले जो स्पून है जिसका इतनी लंबी है हुटंडी ऐसी होनी चाहिए आप भो भी ले सकते हैं तो तीन यह आइसक्रीम इस्टिक चाहिए है और यह 25-30 मारवल लेकिन 25-30 से भी कम में चल जाएगा 20 में 15 यह 20 यह 20 यह एजीली ले लिए क्योंकि ब आपको कैसे इसको अरेंज करना है आप अपन्ति तक जरूर देखेगा इसको इस तरीके से ऐसे दूर दूर रख लिजए और इस पर यह अपने हिसाब से आप अरेंज कर लिजए या तो छुश्ट इसको एक बार अरेंज कर दे और फिर उसका चलने दीज़े या जो खेलने पार्टिसिपेंट जो है मेंबर वो अपने हिसाब से अरेंज कर लिए तीनों अलग-अलग होना चाहिए थी एक दूसरे से टच ना हो इस तरीके से रख लिया ठीके ना इस पेस काफी मिल जाए हमें मतलब कम-कम ही इस पेसिप सहारे के लिए हमने डिस्पोजर लगाए हैं ठ और हमें इसके ओपर बॉर्खने हैं तो मैं वन मिनिट का टाइमर आरण करती हो। अरे से तरीके से मार्वल को जो है मोसा बैलेंस करना है बिल्कुल आहिस्ता आहिस्ता करना है, सब पे कम से कम एक एक तो रहना चाहिए, ऐसे आराम आराम से रखें आप, बिल्कुल धीरे से रखना है, जिससे गिरे न, उसके बाद आप रखते चाहिए, गिरते हैं बहुत चल्दी से धुलक जाते हैं, इसका बैलेंस बनाना बहुत इसलिए दीर से रखना है आपको कहीं पर भी रख सकते हैं एक एक पहले तीनों पर रख लिए और फिर रखिए देखिए वह गिर गया अभी इतना हुआ और अभी 48 सेकंड अल्रेडी हो चुके हैं वह भी गिर गया यह भी नहीं यह है ऐसे गिरते ही रहेंगे बहुत कम है किसी के बहुत ज्यादा अच्छे से हो जाए और यह मेरा 1 मिनिट का टाइम हो गया और हमारे कितने मारवल हुए टू और टू फू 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 मारवल जो है वह मारे इस पर गयर बैलेंस रहे तो हमारे पॉइंट हो जाएंगे तो इस तरीके से जो सबसे ज़्यादा करेगा वो होगा इस गेम का बिनर तो आप इसे खेले एंगजॉय करें और अपने कमेंट से भारे साथ सेयर जरूर करें थैंक यू